सो हेलो एवरीवन, कैसे हो आप लोग? आप सभी का स्वागत है एक ब्रांड न्यू वीडियो के अंदर। मैं हूं आपका दोस्त तुषार एक्शन। आप सभी लोग देख रहे हो PokeFAMous YouTube channel. And आज की वीडियो के अंदर आपको मैं बहुत सारे अपडेट बताने वाला हूँ और दिखाने वाला हूँ, तो वीडियो को अंत तक देखिएगा। वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, एक लाइक मुझे बहुत ही ज़्यादा मोटिवेशन करता है। एंड कमेंट जरूर करना, आपको जो भी मन में आए वो कमेंट कर जरूर कर देना। इस वीडियो के अंदर पोके क्विज भी है, तो पोके क्विज के आंसर भी दे सकते हो कमेंट के अंदर। प्लीज़ एक कमेंट भी जरूर कर देना। एंड जैसे मैं आपको बताया कि एक लाइक बहुत सारे मोटिवेशन देता है, सो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कर देना। एंड इस वीडियो के अंदर से मैं आपको बहुत सारे अपडेट भी देने वाला हूँ, तो प्लीज़ अगर चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कर लो एंड बेल आइकन कॉल पर सेट कर दो। इससे आपको हर एक वीडियो सबसे पहले देखने के लिए ए, मिल जाएगा और आप सबसे पहले पोके क्विज एंड अदर सारे अपडेट के बारे में जान भी सकते हो। तो चलिए मिलते हैं इंट्रो के बाद। सबसे पहले हम लोग शुरू करेंगे पोके क्विज के साथ। पिछले वीडियो पर पोके क्विज था ये कौन सी Pokémon है, तो इसका आंसर बहुत कम मिला है। सो मुझे नहीं पता है क्यों कम मिला है, बट इसका आंसर बहुत ही कम है। सो, जो है इस पोके क्विज का विनर वो है एस बी मोनिका। तो इसका आंसर था Slowpoke gen one type water and psychic. आज का पोके क्विज थोड़ी सी डिफिकल्ट होने वाला है क्योंकि आज का पोके क्विज कोई Pokémon का नाम नहीं है। आज का पोके क्विज ये है कि इस जो पिक्चर है, इस पिक्चर के अंदर कहाँ पर है जिगलीपफ, या आपको फाइंड करना है कहाँ पर जिगलीपफ है और आपको वो कमेंट करके बताना है। तो मुझे तो पता है कि कहाँ पर जिगलीपफ है, आपको कमेंट करके बताना है कि इस पिक्चर के अंदर कहाँ पर जिगलीपफ है और वो कमेंट करके बताओ। और जो कमेंट करके बताएगा एंड सारे के सारे कमेंट जो भी कमेंट करेगा उसको ही मिलेगा शॉर्ट आउट। सो कमेंट ज़रूर करना। एंड आज के सबसे पहले मैं आपको एक जो पोस्टर है वो दिखाना चाहता हूँ। यहाँ पर देख सकते हो सुनन टू डी आई, यहाँ पर जो मैगजीन है इसके कवर के अंदर आपको देखने के लिए मिल रहा है Gary Oak और ash एंड गोबी है। इसका मतलब ये है कि सीधी सी बात, बहुत जल्दी हम लोग Gary Oak को फिर से एक बार देखेंगे, यानी अगेन Gary Oak Return आने वाला है इन Pokémon Journeys. और मुझे लगता है इस बार Gary Oak और भी बहुत ही हाइप एंड बहुत ज़्यादा एक्शन के साथ आएगा। सो let's see क्या होता है एंड Gary Oak फिर से एक बार हम लोग एनी पर देखेंगे। सो चलो हम लोग बढ़ते हैं नेक्स्ट अपडेट की तरफ। नेक्स्ट अपडेट जुड़ी है टायरानिटर के साथ। सो Pokémon Journeys के अंदर टायरानिटर का अपीयरेंस होने वाला है बहुत जल्दी। ये एक स्टोरी लाइन के अंदर होगा, एक मेन स्टोरी लाइन के अंदर, और टायरानिटर को लेकर एक एपिसोड भी क्रिएट होने वाला है। अभी मुझे नहीं पता है वो स्टोरी क्या होने वाला है, स्टोरी लाइन क्या होगा, बट बहुत जल्दी हम लोग टायरानिटर को देखेंगे और बहुत ही अच्छा एक स्टोरी भी देखने वाले हैं।
नेक्स्ट आप लोगों को मैं बताना चाहता हूँ कि टीम रॉकेट का बॉस जियोवानी, या जियोवानी बहुत जल्दी हम लोग एनिमे पर देखने के लिए मिल सकता है। या टीम रॉकेट के बॉस जियोवानी अगर एनिमे पर आएगा तो बहुत ही मज़ा आने वाला है, क्योंकि आपको पता है कि सबसे पहला एंड बेस्ट, मेरे हिसाब से बेस्ट विलेन है एनिमे के अंदर। सो जियोवानी अगर Pokémon Journeys के अंदर आएगा एंड Pokémon Journeys के अंदर अगर विलेन रोल प्ले करेगा Giovanni for a story line, तो मुझे हिसाब से बहुत ही ज़्यादा अच्छा होने वाला है। क्योंकि अगर आपको पता है कि जो गैलर का विलेन है आ, वो तो चेयरमैन रोज, वो तो पूरा पूरा घटिया है। सो आई होप कि जियोवानी इस बार धमाकेदार कुछ एंट्री एंड कुछ अलग तरीके से कुछ चीज़ करे। सो लेट्स सी क्या करता है। एंड आपको तो पता ही है कि पोकेमॉन शेड्यूल टू जुलाई को एक हाँ, वन आवर का स्पेशल एक एपिसोड आने वाला है। नाइन जुलाई को कोई भी एपिसोड देखने के लिए नहीं मिलेगा, क्योंकि उस दिन आपको Pokémon Journeys के एक ब्रेक देखने के लिए मिलने वाला है। ट्वेंटी थर्ड जुलाई को देखने के लिए मिलेगा एपिसोड सेवेंटी फाइव एंड सेवेंटी फोर आपको सेवनटीन what ever देखने के लिए मिलेगा। सो बहुत ही अपसेट हूँ मैं, क्योंकि नाइन जुलाई को कोई भी एपिसोड नहीं आने वाला है और बहुत जल्द हम लोग स्लोपोक, जिगलीपफ एंड ग्लैरियन पोनिटा को देखने के लिए मिलेगा। और मैं बहुत एक्साइटेड हूँ जिगलीपफ के लिए, क्योंकि जिगलीपफ फिर से एक बार एनिमे पर अपीयर होने वाला है। नेक्स्ट आपको मैं बताना चाहता हूँ episode six seventy five and seventy six के बारे में, जहाँ पर डार्क राई आने वाला है। इससे पहले मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ कि डार्क राई आएगा इन Pokémon Journeys, और इस बार आपको ये भी पता है कि डार्क राई बुरा सपने के लिए जाना जाता है और उसका पावर भी है डार्क या फिर बुरा सपना। सो मेरे हिसाब से इस बार डार्क राई बहुत ही अच्छा स्टोरी लाइन प्ले करेगा। उसके साथ ही साथ हमारा सबसे favourite dark Pokemon dark and water type Greninja return आने वाला है इन Pokémon Journeys. और जैसे कि मैं आपको बताया था पिछले वीडियो के अंदर कि डार्क राई को ऐश पकड़ सकता है और गो इसको चांस भी ले सकता है, बट गो नहीं पकड़ेगा, ये तो हंड्रेड परसेंट कन्फर्म है। बट greninja इस बार Pokémon Journeys के अंदर रिटर्न आने वाला है और इस बार बहुत ज़्यादा धमाका भी होगा। सो लेट्स सी क्या होता है, और जो भी रूमर्स आया है उसके अनुसार greninja तो बहुत जल्दी एनिमे पर रिटर्न आएगा। सो, इसके साथ साथ हम लोगों को वेट करना पड़ेगा जब तक greninja रिटर्न आए तब तक। और मैंने आपको आ, मैं आपको और एक चीज़ भी बताया था कि greninja के साथ ही साथ सेरेना भी बहुत जल्दी रिटर्न आने वाला है। सेरेना पहले आएगा, आपको ये भी पता, पता चलता है कि सेरेना पहले आएगा उसके बाद greninja आएगा। एक साथ दोनों कैरेक्टर बिल्कुल भी नहीं आने वाला है इन एनिमे। सो ये चीज़ बहुत ज़्यादा अपसेट है, अपसेट की बात है, बट मेरे हिसाब से एक साथ अगर आता तो बहुत ही अच्छा होता, बट एक साथ दोनों कैरेक्टर नहीं रिटर्न आने वाला है इन Pokémon Journeys.
सो आ, ये थोड़ी सी डिसअपॉइंटेड है। बट यहाँ पर और एक चीज़ बात आपको मैं बताना चाहता हूँ कि ऐश एंड लिली दोनों फिर से एक बार मिलने वाला है। और जैसे कि मैंने आपको बताया था कि ऐश एंड गो फिर से एक बार जाने वाला है Alola region so that this time Ash and Go दोनों फिर से लिली के साथ मिलेगा। सो लिली पिछले टाइम पर हम लोगों को देखने के लिए मिला था बट ऐश के साथ नहीं मिला था बट इस बार हम लोग ऐश के साथ मिलने पर देखेंगे लिली का और फिर से एक बार मीट होगा ऐश एंड लिली का। सो आ, ये उतना ज़्यादा बड़ी बात तो है नहीं बट पोके फैंस के लिए बहुत ज़्यादा बड़ी बात है। सो लेट्स सी कब तक लिली हम लोगों को देखने के लिए मिलता है एनी पर ऐश के साथ और इस बार कब तक ऐश एंड गो जाता है एलोला रीजन सो हम लोगों को सब वेट करना पड़ेगा। अब हम लोग बढ़ते हैं नेक्स्ट एंड फाइनल स्टोरी की तरफ। Sorry not final story but ये है कि ऐश एक बार फिर से रूमर्स आया है कि ऐश पकड़ने वाला है कॉर्बिनाइट को। अभी अगर आपको मैं बताऊँ तो ये तो सबसे पहले अपडेट आया था जब Pokémon Journey स्टार्ट हुआ था। सो Pokémon Journey जब से स्टार्ट हुआ तब से ये अपडेट आया है कि Pokémon Journeys के अंदर सो, हम लोगों को कुछ दिनों पर वेट करना पड़ेगा। सो, इस बार हो सकता है कि ऐश इस बार कॉर्बिनाइट को पकड़े क्योंकि इस बार बहुत ही ज़ोर शोर से रूमर्स आया है। हो सकता है कि कॉर्बिनाइट को इस बार हंड्रेड परसेंट ऐश पकड़े। सो ऐश का अभी फ्यूचर में Pokémon पकड़ने का प्लान और भी बहुत ज़्यादा है। और अभी कुछ मर्चेंडाइज भी रिलीज़ हुआ है और ये सीधी सी बात है गेम के साथ रिलेटेड है तो गेम के अंदर बहुत जल्दी हम लोग को बहुत ही ज़्यादा चेंज देखने को मिलेगा। जैसे कि आपको पता है बहुत तीन चार या पाँच गेम और रिलीज़ होने वाला है इन 2021 और इसके साथ ही साथ 2022 के अंदर Pokemon the legend Arceus game भी सॉरी रिलीज होने वाला है। सो बहुत ज़्यादा हाइप क्रिएट होगा इन 2021 एंड 2022। उसके साथ ही साथ होप, जिसके बारे में आपको अगर पता है, ये टू इन वन सीरीज के अंदर आया था और इस बार Pokémon Journeys के अंदर भी आएगा। सो, जैसे कि आपको पता है ये कैरेक्टर है लियोन का ब्रदर और भाई, और ये कैरेक्टर लियोन को हरा भी जाता है बट ऐश के साथ अगर मिलेगा तो ऐश के साथ भी इसका राइवलरी बहुत ही जोर शोर से हो सकता है। और होप अभी तक Pokémon एनीमे पर अपीयर नहीं हुआ है बट बहुत जल्दी हम लोग देखेंगे Pokémon एनीमे पर और होप के साथ ऐश का मीटअप होगा और उसके बाद क्या होता है वो तो आपको एनीमे पर देखने के लिए मिलेगा। सो मेरे हिसाब से होप को बहुत जल्दी एनीमे पर लाना चाहिए। सो क्या होता है ना, Pokémon के अंदर बहुत सारे इलॉजिकल चीज़ हो जाता है। तो मेरे मैं आपके पास एक बात सुनना चाहता हूँ, ये जो पिक्चर आप स्क्रीन पर देख रहे हो ना, इस पिक्चर के अंदर ऐश के सिर पर है एक pokémon. अभी ये जो pokémon है इसका वेट है 49 केजी। सो आप ये बताओ कि अगर 49 केजी का एक pokémon आपके सिर पर होगा, सो आपका एक्सप्रेशन और आपका जो गर्दन है वो कैसा होगा? तो प्लीज़ आप कमेंट करके ज़रूर बताना ये लॉजिक कहाँ पर है एंड आप कैसे आपको लगता है क्या हो रहा है उस पिक्चर के अंदर, तो कमेंट करके ज़रूर बताना। एंड uh, बहुत जल्द हम लोग रिटर्निंग pokémon को भी देखेंगे ash Pokemon wild carnation series के अंदर। ऐश का रिटर्निंग pokémon या फिर बोल सकते हो greninja इन्फर्नेप एंड charizard आएगा। So I am very happy for that. So please आज के लिए इतना ही था। आप प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कर देना, बेल आइकन कॉल पर सेट कर देना, लाइक जरूर कर देना, वीडियो को शेयर कर दो आपके फ्रेंड के पास। एंड uh, आज के लिए इतना ही था, फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के अंदर। Good bye and see you next time.